नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, मैं बता दूं कि SSC CHSL का ऑनलाइन फॉर्म भराना स्टार्ट हो गया है, ठीक है। तो मैं आपको कैसे आपको फॉर्म को भरना है वो मैं एक एक स्टेप आपको बताऊंगा। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आने वाले जितने भी सारे आगामी सरकारी परीक्षाएँ हैं उसकी जानकारी मिल सके। साथ ही टॉप हंड्रेड जीके का मैंने ग्यारह वीडियो करा दिया, वो ज़रूर देख ले। और साथ ही साथ टॉप हंड्रेड इंग्लिश वर्ड्स करा रहा हूँ जो आपके एसएससी BANKING के एग्जाम्स में काम आएंगे, तो उसे भी ज़रूर देखें। लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो देखिए, सबसे पहले जैसे आप ऑफिशियल साइट पे जाएंगे एसएससी के, एसएससी के ऑफिशियल साइट में जाने पर आपका वहाँ ऊपर में लिखा हुआ मिलेगा न्यू रजिस्ट्रेशन। तो जैसे आप न्यू रजिस्ट्रेशन में क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से बेसिक डिटेल्स मांगा जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं इस जगह पे, यहाँ पे तीन स्टेजेस में आपका भरना है। पहला में आपका बेसिक डिटेल्स मांगा जाएगा, दूसरा में आपका एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल मांगा जाएगा और तीसरा में आपका डिक्लेरेशन मांगा जाएगा। तो हम लोग सबसे पहले बेसिक डिटेल आपको ध्यान से भरना होगा। तो चलिए एक एक करके बताता हूँ कि आपको क्या-क्या कहाँ भरना है। देखिए, सबसे पहले यहाँ पे बेसिक डिटेल में आपका यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा। तो क्या लिखा हुआ मिलेगा कि यहाँ पे लिखा हुआ candidate must be cautious while filling up registration detail, यानी जितने भी सारे अभ्यर्थी हैं उनको हमेशा सावधानीपूर्वक रजिस्ट्रेशन करना है जब आप इसको भर रहे हो, क्योंकि एक भी वर्ड अगर गलत करते हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है या आपको एग्ज़ाम हॉल से बाहर किया जा सकता है, ठीक है। Your candidature may get cancelled in case incorrect wrong information is furnished. अगर आप किसी प्रकार का गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं तो आपका फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जा सकता है। तो देखिए, सबसे पहले do you have Aadhaar card, क्या आपके पास आधार कार्ड है? अगर आधार कार्ड है तो यस कर लेना है, नहीं है तो नो कर लेना है। अब आधार कार्ड अगर है तो आधार नंबर क्या है वो आपको यहाँ पे फिल करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बोला जाएगा वेरीफाई your Aadhaar number, तो आप अपने आधार नंबर को वेरीफाई करने के लिए दोबारा यहाँ पे अपना आधार नंबर डालिएगा, ठीक है। अब अपना टाइप ऑफ आईडी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्या टाइप ऑफ आईडी है, तो आधार है तो आधार सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आधार कार्ड है तो वो कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए टाइप ऑफ आईडी में अगर आपका पैन कार्ड बना है तो पैन कार्ड नहीं बना है तो जल्द बना लें, और पैन कार्ड का आईडी जो है वो आपको यहाँ पे पैन कार्ड सेलेक्ट करके यहाँ आईडी नंबर यहाँ पे डाल देना है। आपका जो भी नाम है वो आपका यहाँ पे नाम लिखना है। फिर दोबारा अपना नाम को यहाँ पे वेरीफाई करना है, दोबारा यहाँ पे अपना नाम लिखना है। Have you ever change, क्या आपने अपना नाम कभी बदला है? अगर नहीं तो नो कर लेना है, ठीक है।
उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको फादर्स नेम भरना है और आपका वेरीफाई करना है फादर नेम, यानी जो फादर नेम आपका है सही सही स्पेलिंग फिर यहाँ पे भरना होगा, ठीक है। कैपिटल लेटर में भरे बेहतर रहेगा। मदर नेम यहाँ पे आप भर दें और फिर अपना मदर नेम को यहाँ पे वेरीफाई कर लें। अपना डेट ऑफ बर्थ, आपका जो भी जन्म तिथि है उसको आप यहाँ पे डालिएगा। उसके बाद अपना जन्म तिथि को यहाँ पे दोबारा वेरीफाई कीजिएगा, ठीक है, तो दोबारा जन्म तिथि को डालिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपका मैट्रिक लेवल में कुछ कुछ मांगा जा रहा है। देखिए जैसे कि आपने मैट्रिक का बोर्ड कब दिया था, एजुकेशनल बोर्ड किस बोर्ड से दिया था, अगर आपने सीबीएसई से दिया था तो सीबीएसई सेलेक्ट कर लीजिएगा, या किसी स्टेट बोर्ड से दिया था तो वो स्टेट बोर्ड सेलेक्ट कीजिएगा। फिर आपको यहाँ पे वेरीफाई करना होगा, अगर सीबीएसई से दिया था तो फिर से यहाँ पे सीबीएसई ही आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपका रोल नंबर क्या था मैट्रिक में, ठीक है, वो आपको रोल नंबर यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला जो है फिर आपका अपना वेरीफाई करना होगा, दोबारा अपना रोल नंबर को यहाँ पे डाल दीजिएगा टेंथ, टेंथ का, ठीक है, ट्वेल्थ का नहीं डालना है। उसके बाद आप किस साल मैट्रिक पास किए थे वो यहाँ डालना है। फिर आपको जिस साल मैट्रिक पास किए थे उसको दोबारा वेरीफाई कर लीजिएगा, वही साल डालिएगा। जेंडर आप सेलेक्ट कर लीजिए, मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल, ट्रांसजेंडर है तो ट्रांसजेंडर सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर आप वेरीफाई कीजिएगा अपना जेंडर को, मेल है या फीमेल है या ट्रांसजेंडर है। वेरीफाई करने के बाद आप अपना लेवल ऑफ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आप कहाँ तक पढ़े हैं, अगर आप टेन प्लस टू तक पढ़े हैं तो टेन प्लस टू सेलेक्ट कर लीजिएगा, ग्रेजुएट तक पढ़े हैं तो ग्रेजुएट सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपका यहाँ पे मोबाइल नंबर मांगा जाएगा तो मोबाइल नंबर यहाँ दीजिएगा, फिर अपना मोबाइल नंबर को यहाँ वेरीफाई कर लीजिएगा। आपका जो भी एक परमानेंट ईमेल आईडी है उसको यहाँ डालिएगा और फिर ईमेल आईडी को यहाँ पे वेरीफाई कर लीजिएगा। आप किस जगह से बिलोंग करते हैं, अगर दिल्ली से बिलोंग करते हैं तो दिल्ली सेलेक्ट कर लीजिएगा, झारखंड से बिलोंग करते हैं तो झारखंड सेलेक्ट कर लीजिएगा, बिहार से बिलोंग करते हैं, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं वो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप सेव कर दीजिएगा, ठीक है। सेव करने के बाद देखिए क्या होगा। सेव करने के बाद आपका जो बेसिक डिटेल है वो पूरा ग्रीन कलर में आ जाएगा। उसके बाद आपका इसमें मांगा जाएगा और जैसे आप इसको सेव कीजिएगा ना तो जो आपने अपना मोबाइल नंबर देकर रजिस्टर कराया था उसमें एक एसएमएस जाएगा और एसएमएस में आपका अपना रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा और जो आपने ईमेल आईडी दिया था उस ईमेल आईडी में भी आपको एक मेल जाएगा, उसमें भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये इस तरह का आपका एक रजिस्ट्रेशन नंबर होगा। अब यहाँ पे एडिशनल डिटेल मांगा जाएगा, एडिशनल कॉन्टैक्ट एंड डिटेल। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले आ जाइए एडिशनल कॉन्टैक्ट एंड डिटेल में। सबसे पहले जो आप पहले भरे थे वही सब आपको भरना है। कौन से कैटेगरी से हैं, अगर आप जनरल से हैं जनरल सेलेक्ट कर लीजिएगा, E W S, O B C, S C, S T कौन से कैटेगरी में आते हैं उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर इसको यहाँ पे आपको कंफर्म कर लेना है जो आपका कैटेगरी है। उसके बाद आप इंडियन है तो इंडियन सेलेक्ट कर लीजिए, citizen of India. Identity mark आपका तिल कहाँ पे है तो मोल ऑन राइट चिक, अगर गाल में तिक चिक है तो इसको वहाँ पे दे दीजिएगा। उसके बाद आपका are you a person with benchmark disability, किसी प्रकार का आपका परेशानी है नहीं है तो नो कर दीजिएगा। अब टाइप्स ऑफ डिसेबिलिटी आपको भरना नहीं क्योंकि आपने ऑलरेडी नो कर रखा है।
परमानेंट एड्रेस जो है वो आपको एड्रेस यहाँ पे भरना होगा, ठीक है। उसके बाद कौन से स्टेट, कौन से राज्य से बिलोंग करता है, पंजाब, तो पंजाब से, पंजाब के किस डिस्ट्रिक्ट से, अगर पटियाला से हैं तो पटियाला सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसी तरह से आपका पिन कोड क्या है, वहाँ का पिन कोड सेलेक्ट कीजिएगा। इन प्रेजेंट एड्रेस, अगर क्या आपका जो प्रेजेंट एड्रेस है वो आपका सेम है, अगर है तो यही कीजिएगा, लेकिन आपका जो परमानेंट एड्रेस है वो क्या आपका प्रेजेंट एड्रेस के साथ मिलता है, अगर नहीं मिलता है तो नो करिएगा। और फिर आपको जो प्रेजेंट एड्रेस है वो आपको यहाँ डालना होगा, ये ऊपर वाला परमानेंट एड्रेस रह जाएगा, ये प्रेजेंट एड्रेस, और अगर दोनों सेम है तो यस कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको फिर यहाँ पे क्या करना है, फिर यहाँ पे सेव कर लेना है। सेव करके आपको आगे बढ़ जाना है, ठीक है। आगे जैसे ही बढ़ेंगे तो कुछ इस तरह से तीसरा आपका आएगा डिक्लेरेशन, ये आखिरी आपका स्टेप स्टेप होगा। आखिरी स्टेप में आपको डिक्लेरेशन करना है, ठीक है। अब देखिए डिक्लेरेशन में आपको बताता हूँ। डिक्लेरेशन में यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे बता दिया गया है कि यहाँ पे इसको ध्यान से पढ़ लीजिए जो लिखा हुआ है। I hereby declare that the information given by me in this form is true. जो भी इंफॉर्मेशन आपने दिया वो सही है, कंप्लीट है, करेक्ट है, टू बेस्ट माई नॉलेज, ठीक है, and belief. I understand that in the event of information being false, incorrect at any stage my candidature appointed liable to be cancelled. और I agree कर लीजिएगा यहाँ पे टिक करके, उसके बाद फाइनल सबमिट कर दीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका फॉर्म जो है अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद आपको फ़ोटोग्राफ वगैरह जो भी है वो आपको फिर आगे अपलोड करना होगा, क्योंकि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आपको मिल जाएगा। उसके बाद आपको आगे जो भी है वो रजिस्ट्रेशन करा लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका आगे जो होगा, इस तरह से आपका जब ऑफिशियल साइट में जाइएगा और ऑफिशियल साइट में जाकर आपका जो भी रजिस्ट्रेशन है वो डालकर, पासवर्ड डालकर, कैप्चा डालकर आप जब लॉगिन कीजिएगा तो कुछ इस तरह से आपका नया पेज खुल कर आएगा, ठीक है। जो भी आपने फॉर्म भरा था वो सारा यहाँ पे इस तरह से शो करेगा, ठीक है। इस तरह से सारा चीज़ शो करेगा। उसके बाद यहाँ पे जो जो है वो सब आपको फिर से यहाँ पे एक बार भरना होगा, जैसे कि नेम वगैरह सारा चीज़ मिला लीजिएगा, क्या क्या आपने पहले भरा हुआ था, ठीक है। उसके बाद ये सब तो आपने भर दिया था, अब आपको यहाँ पे सेंटर सेलेक्ट करने के लिए पूछा जाएगा, तो आप अपना सेंटर ले लीजिएगा। पहला पहला प्रेफरेंस कौन सा देना चाहेंगे, दूसरा सेंटर, एग्ज़ाम सेंटर और तीसरा एग्ज़ाम सेंटर, तीन तरह तीन एग्ज़ाम सेंटर आपको दिया जाएगा, तीनों को आपको अपना प्रेफरेंस में डाल देना है। मीडियम ऑफ टाइपिंग टेस्ट, जब आप टाइपिंग टेस्ट देंगे तो हिंदी में देंगे तो हिंदी सेलेक्ट कर लीजिएगा, अगर आप इंग्लिश में देना चाहें तो इंग्लिश को सेलेक्ट कर लीजिएगा। क्या आपने ट्वेल्थ में साइंस लिया था तो यस कीजिएगा। क्या आप एक्स सर्विस मैन है, अगर नहीं है तो नो कर दीजिएगा।
ठीक है। तो इस तरह से जब नो कीजिएगा तो ये सबको भरना नहीं होगा। फिर आपने क्या आपको एज रिलैक्सेशन चाहिए, यानी आप S C S T O B C E W S में आते हैं, अगर नहीं आते हैं तो नो कर लीजिएगा, अगर आते हैं तो यस कर लीजिएगा, ठीक है। और रिलैक्सेशन कोड आप डाल सकते हैं। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन कितना तक पढ़े हैं वो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। Detail of qualification education question कितना तक पढ़े हैं वो आप दे दीजिएगा। Detail of qualifying education educational qualification twelfth आप uh, जो पास आउट हैं वो कब किए थे वो पासिंग ईयर यहाँ पे दीजिएगा, ठीक है। और पास किए हैं कि नहीं वो स्टेटस यहाँ दीजिएगा, कहाँ से दिए हैं, अगर दिल्ली से दिए हैं दिल्ली, सी बी एस ई से दिए हैं C B S E, roll number, percentage ये सब आप डाल दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद ये सारा तो डिटेल था जो आपने भरा था अपने एड्रेस में, परमानेंट एड्रेस में। अब यहाँ पे आखिरी जो यहाँ पे है ये आपको बढ़िया से करना है, क्योंकि फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर में ही बहुतों का रिजेक्ट हो जाता है। तो ये आपको सबसे पहले ध्यान में रखना है कि जब भी इस फॉर्म को भरें तो सबसे पहले यहाँ पे फ़ोटोग्राफ, इस जगह पे फ़ोटोग्राफ और ये पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो होना चाहिए और बिल्कुल एकदम साफ़ सुथरा, और जिस तरह एक जेन्युइन पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो होता है वही आपको यहाँ पे अपलोड करना है और यहाँ पे अपना सिग्नेचर को अपलोड करना है, ठीक है, स्कैन किया हुआ। फ़ोटो जो आपका होगा वो 20 से 50 के बी के बीच होगा और आपका सिग्नेचर जो होगा वो 10 से 20 के बी के बीच होना चाहिए इसका साइज़, ठीक है। J P G, J P E G या जे पी जी फॉर्मेट में होना चाहिए। और साथ ही साथ आपका जो पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो का बात करें तो आपका विड्थ होना चाहिए 3.5 सेंटीमीटर, जबकि हाइट होना चाहिए 4.5, ठीक है। इसी तरह से अगर आपका सिग्नेचर का बात करें तो विड्थ आपका 4 सेंटीमीटर, जबकि हाइट आपका 2 सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से आप दे दीजिएगा। उसके बाद whether the photograph has been taken on after, एक आपने 1 नवंबर 2000 पहले से आपको आपने इसको लिया है, अगर ये लिया है तो यस कर दीजिएगा, अगर नहीं लिया है तो नो कीजिएगा, ठीक है। और डिक्लेरेशन में आखिरी आपको डिक्लेयर करना है कि यहाँ पे सारा चीज़ पूछा गया कि आपने जो भी भरा है वो सारा सत्य है, ठीक है। और किसी भी प्रकार का गड़बड़ी पाया जाता है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है, ठीक है। ये सारा चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। I declare that the photograph uploaded application taken after the stipulated dated, ठीक है। तो इसके बाद यहाँ पे I agree कर दीजिएगा और ये भी जो यहाँ पे जो शो कर रहा है उसको यहाँ पे भर दीजिएगा। भरने के बाद यहाँ पे प्रीव्यू कर लीजिएगा, ठीक है। प्रीव्यू करना पड़ता है। प्रीव्यू करने के बाद आपका कुछ फ़ोटोग्राफ इस तरह से दिखेगा। देखिए इस तरह का आपका पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो होना चाहिए, लेकिन इससे भी आप बढ़िया ले सकते हैं, ठीक है। ये इस तरह का नहीं चलेगा, टोपी पहना हुआ ये सब रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से मैंने जो भी है फॉर्म भरने का मैंने प्रोसेस आपको बता दिया है, ठीक है। और बाकी जो भी था वो तो मैंने आपको बता दिया। और साथ ही साथ मैं बता दूं कि आगे जो भी कोई परेशानी है वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो यहीं पे मैं अपने इस वीडियो को समाप्त करता हूँ, ठीक है। टेंटेटिव वैकेंसी जब भी आएगा वो मैं आपको बता दूंगा। और यहीं पे अपने वीडियो को समाप्त करता हूँ। और हमारे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।